हेलो दोस्तों, वेलकम टो आर चैनल, जैसे कि आप लोगो को पता था कि जिस चीज का डर था वोई-वई-वई-ई-चीजे सामने आ गई हैं और दोनों एक्जाम को पोश्टपॉन कर दिया गया है और कमेटी कब अपनी रिपोर्ट सो उपने वाली है, क्या होने वाला है और आपका एक्जाम कब होगा देखिए मैं आप लोगो को पढ़के बता देता हूँ, नोटिस क्या है और आप लोगो को एक mail ID दी गई है, जिस पे आप अपनी recommendations दे सकते हैं मतलब अपने suggestion दे सकते हैं, जो भी आपको suggest करना है उने और बहुत अच्छे से उन्होंने तीन हफते का time दिया है, वाह, बहुत अच्छा चलिए देखिए यहां पर, 5 member इस committee में हैं, और नाम वाम तो आप पढ़ देना, मैं notice दाल दूँगा दो चीजों पर बात होगी, NTPC के result में जिस तरह की problems face कर रहे हैं student और दूसरा CVT2 Group D में क्यों लाया गया, इस पर बात होनी है इसके अलाबा यहां पर बोला गया है, तीन हपते का समय आपको दिया गया है lodge के लिए कि आप अपना concern जो है, वो आप लोग रखिएगा 16.02.2022 तक मतलब 16.02.2022 तक मतलब 16.02.2022 तक आप अपनी recommendation या जो भी आप suggestion देना चाहते हैं वो यहां पर बोला गया है, इसका नाम है rrb committee at the rate railnet.gov.in मैं लिखके दे दूँगा, attention की जरूत नहीं है, इस पर आप लोग अपनी चीज़े रख सकते हैं रख क्या सकते हैं, सब बताई दिया होगा, तब भी 3 हपते का समय इन्होंने लिया है इसके बाद इन्होंने बताया है कि 4 March 2022 को यह recommendation, यह जो committee है, यह अपनी recommendation देगी कि भाई railway board को किस तरह की problems है और क्या करना है, क्या नहीं करना है तो कहने का मतलब यह कह सकते हो आब, कि exam, जब यह recommendation देगी, तब आपकी exam date आएंगी इसका कहने का मतलब सीधा सा है, कि exam जो है 15 March के बाद ही possible हो पाएगा, लगवग 10 March या 15 March के बाद ही possible होगा, या तो March end में, या फिर आप लोग देखेंगे कि April में होगा यह मत समझना कि दुबारा से और तयारी का आप लोगों को time दिया जाएगा क्योंकि इन्हें पता है कि आप लोग तयारी तो बहुत पहले से कर रहे हो और जितनी भी चीज़े हैं तो बस कहने का मतलब यह है कि आपको अब लगभग एक महीना या दो महीने का डिले देखने को मिल सकता है यह notice है इसमें यही बोला गया है कि भाईया पांच members की committee बनाई गई है उसमें हमने दो concern रखे है result of first stage CVT की methodology जो use की है short-listing candidate without affecting existing short-listed candidate next है introduction of second stage CVT in RRC group D तो बस यह दो बाते रखी गई है इसके अलावा इन्होंने बता दिया है कि अभी फिलहाल के लिए second stage CVT CN01 2019 NTPC beginning 15 February and first stage CVT 2030 से जो होने वाला था वो stands postpone अभी postpone किया जा रहा है तो यह बहुत जो भी चीजे थी है आपके सामने आ गई है बाकी बस मेरा आप लोग को काम था inform करने का अब continue पढ़ा ही रखनी है क्या करना है वो आप decide करना मुझसे तो जैसा कहोगे मैं आप लोग के लिए तयार हूँ अगर आप लोग कहोगे कि भईया target continue करो तो मैं target continue करूँगा अगर आप कहोगे कि नहीं भईया रहने दो कुछ नहीं हो रहा तो भाई रहने देते हैं फिर जैसा आपका मन होगा बैसे करना है ठीक है चलिए फिर ये देख लेते हैं बस ये information थी कि भईया exam postpone हो गया है चलिए मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए भाई टेक केर य यह वाला जो नौटीस है टेलीग्राम ग्रूप में आप लोगों को मिल जाएगा बी आई पी गुरूजी ऑफिसियल के नाम से टेलीग्राम ग्रूप है सारी की सारी information सबसे पहले आप लोगों को वहां पे मिल जाएगी